हेलो फ्रेंड्स हम सुरू करेंगे नंबर 10 से, नंबर 10 पर है वियतनाम, वियतनाम की एसिया पावर इंडेक्स 18.3 है, यह एक दक्सिन पूर्व एसिया नदेस है, वियतनाम की आबादी 9.6 करोड है, और यह दुनिया की सबसे ज़्यदा आबादी वाला देस्क की लिस्ट में 15 नंबर पर आता है, 2019 में वाल्ड रिपोर्ट और इवेस निउज के अनुसर, वाल्ड एकोनोमी पे 32 रैंक पर था, अगर ग्लोबल फावर पर इंडेक्स रैंकिंग दखेंगे, तो वियतनाम की आर्म फोर्स ग्लोबाली 23 नंबर पर है, वियतनम के पास सब्मेरिन, स्ट्राइक फाइटर्स, आंटी ऐरक्रफ्ट मिसल सिस्टम, राडर सिस्टम और डेवलप टैंक इनिट्स भी है, वियतनम ज्यादातर अपनी करवार चाइना, ईवेस, साथ कुरिया और जापन के साथ करता है, लाउस, कमबडिया जैसे देस भी वियतनम के साथ अपने ट्रेट कारवार करते है, नमर ना, मालेशय, मालेशय के ऐसे पावर इंडेक्स से 18.3, पिछले रैंकिंग के तुलना में, मालेशय की एक रैंकिंग निच्चे हुआ है, लेकिन कल्चुरल इंप्लेंस के टेगरी में, मालेशय अच्छा परवांस किय है, और एक बहतरी ट्रावल डेस्टिनेशन के हिसाब से बहुत पप्लर है मालेशय, तीन कोरण से उपर के आबादी है मालेशय में, 2020 की ग्लोबल पीस इंडेक्स रैंकिंग में, मालेशय 20 नमबर पर था, मालेशय की स्लोगन है, मालेशय ट्रूल इस स्लोगन से पता चलता ह कि मालेशय की पूरे एस्या में कॉल्चूरल कितने पावरफुल है, मालेशय जादतर अपनी ट्रेड कारवार के लिए चाइना, सिंग्यापोर और साथ करिया के साथ करता है, नमबर एट थाइलंड, थाइलंड की एस्या पावर इंडेक्स 19.2 है, यह एक साथ इस्ट पूरे दुनिया में फैमस है, यह देश की एकनोमी साथ इट एस्या में सेकंड लार्जेस्ट एकनोमी है, साथ करण के आसपास आबादी है थाइलंड में, 2020 में थाइलंड के पास 3.6 लग एक्टिव आर्मी फोर्सेस थे और 2 लग रीजर पोर्संस थे, थाइलंड की एकनो इंडोनेशय की एसीया पावर किनर से 19.4 पिछलंग से 2 रंक उपर आया है इंडोनेशय है, अबरल में नालेशया और अ हमींडोनेशया एक मिडल पावर डेश है और साथ एस्ट एस टोडेल एडिया के बासर इंडोनेशया पर अगर हम इकोनोमी के बारे में बात करेंगे तो पॉर्चेजिंग पाउर प्रेट के अनुसा यह दुनिया के सब सब बड़े एकोनोमी के लिस्ट में टेंथ पोजिशन पर है चाइना सिंगापॉर और जापन के साथ जालातर इंटरनेशनल ट्रेट करता है इंड़नेश्य सिंगापॉर सिंगापॉर की ऐसे पाउर इंडेक्स 26.2 है यह एक ऐसा सहर है जो की खुद एक राज्य और देश भी है मातर शाट लग लोगों की यह छोटी सी देश अपनी सेप्टी और सिकरिट के माबले में काफी आगे है अच्छे जीडिपी ग्रोथ और लो ओन एम्प करता है दुनिया में सबसे अमिर देश के लिस्ट में ट्रैंस पॉजिशन पर आता है सिंगापॉर सिंगापॉर की मैनुफेट्चर सेक्टर देश की टॉटल जीडिपी में 20 से 25 परतिशा कंट्रिबुट करता है चाइना मालिशिया युएस और ताइवैन के साथ जड़तर इंटरनेशनल कारवार करता है नमबो फाइव साथ करिया यह देश की एसिया पावर इंडेक्स 30 है यह एक इस्टेशन कंट्री है 1945 में जापन से कोरिया इंडिपेडेट होने के बाद साथ करिया एक अलग नया देश बना था पांच करण से ज्यादा आबादी बाला देश स साथ करिया एक हाइटेक वेस्ट इकनोमिक देश है जो कि वर्ल में अभरल एकनोमी में 11 पोजिशन पर है सामसंग हुंडाई और किया जैसे ब्रांड्स की हेड़कोर्टर्स साथ करिया में ही है युनेटर नेशन्स जी ट्वेंटी वाल्ड ट्रेड और अर्गनेशन और भी रोश्या के 75% एरिया एसिया में है और 25% एरिया एउरोप में है टोटल एरिया के अनुसर रोश्या पूरे दुनिया में सबसे बड़ा देश है यह एक नर्थ एसियन कंट्री है रोश्या के एकनोमिक पूरे दुनिया में सबसे बड़ा एकनोमिक लिस्ट में आता है कि रो रोशिया अपनी इंटरनेशनल ट्रेट के लिए यूरोपयान इउनियोन और चाइना के उपर ज़्या तर डिपेंड करता है। 3. इंडिया इंडिया की एसिया पाउर इंडेक्स 37.7 है। यह एक साउट एसियान देश है। जो की पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा डेमोक्राटिक कंट्री है। 138 करोड आबाधी के साथ। इंडिया जाद तर चाइना, इवेस, इवेई के साथ इंटरनेशनल ट्रेड करता है। नेपाल, स्रिल्लंका और बंगलादस जैसे देश भी इंडिया के उपर डिपेंड करते हैं अपनी कारबार करें। ग्लोबल फायर पर रेंकिंग के उनसर, इंडिया की मिलिटरी पाउर फॉर्ड पजिशन पर आता है। नमबर टू, जापन, एसिया पाउर इंडिक्स में जापन का अवराल स्कोर है 38.7। जापन एक ऐसा देश है जो कि एक आईलेंड की तरह है और यह इस्ट एसिया में है। यह दिश टेक्निकली बहुत आड़बंस है और यह ज्यादा लिटरेट देश भी है। दुनिया में जापन की मिलिट्री पर पूरे दुनिया में पाच नमबर पर आता है। चाइना, एस और एउरोप्यान इउनियन के साथ जापन ज़्यादतर इंटरनेशनल ट्रेड करता है। नमबर वान, चाइना, चाइना की अवरल एस्याद पावर इंडेस है 74.6 जिस वज़े से एस्याद में चाइना को सुपर पावर देश में माना जाता है। यह की इस्ट एस्याद देश है जिए पूरे दुनिया में सबसे अबादी बाला देश है। पिछले 20 सालों से सबसे बड़ा फास्टेट गए एकनोमी चाइना के है। इसके साथ साथ चाइना अन्यों देश को अपने प्रोड़क्स ज़्याद तर एक्सपोर्ट करता है। ग्लोबल गीडिपी पे सिर्फ चाइना की 9.3 प्रतिसत है और ग्लोबल एक्सपोर्ट शेयर में 9.6 प्रतिसत है। व दोस्तों आपको क्या लगता है कि इंडिया आने वाला टाइम पे चाइना को अवर्टक कर पाएगा और एक्सपोर्ट पावर हो पाएगा। इस बारे में आपका क्या ओपिनियन है नीचे कमेंट करके हमें जर्यर बताए। थैंक्यू फ्रेंड्स आपके वेलेबल टाइम के लिए अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी नहीं सिखने को मिला है तो पहले हमारे टॉप 10 चैनल को सब्सक्रे कीजिए लाइक कर एंड कमेट करके जर्यर बताएगी आप और कॉंसी टापिक के बारे में जानना चाहते हैं ताकि हम हमारे वीडियो को आपके लिए और भ कर लो के बाइगी बाइगी